आज हम बात करने वाले हैं मोबाइल के यूज़ के वजह से होने वाले असर हमारे मानसिक स्वास्थ्य पे। इसमें सबसे पहला है बिना कारण उदास लगना। आजकल देखा गया है कि बहुत उदासी बढ़ चुकी है, डिप्रेशन का प्रमाण बहुत बढ़ चुका है। बहुत बार तो कोई कारण भी नहीं होता है, फिर भी बहुत ज़्यादा उदास लगता है। इसका कारण है मोबाइल, सोशल मीडिया का यूज़। क्या होता है, आजकल तकरीबन दो से तीन घंटा हम सोशल मीडिया पे होते हैं। सोशल मीडिया जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन सब प्लेटफॉर्म पे हमें ये दिखाया जाता है कि लोग क्या कर रहे हैं, क्या शॉपिंग कर रहे हैं, कहाँ घूम रहे हैं, उनके अचीवमेंट। तो हमारे दिमाग में बार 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 ये बताया जाता है कि लोग अचीव किए जा रहे हैं और वो सब हम देखते खाएँ हमारे चेम्बर में, हमारे ऑफिस में, हमारे चेयर पे या हमारे बेड पे बैठ के। तो क्या होता है, इस वजह से हमारे दिमाग में कहीं तो भी कंपैरिजन शुरू हो जाता है। कंपैरिजन कि बाकी सब लोग मुझसे बहुत अच्छे हैं और मैं कुछ भी नहीं हूँ। बट ये कंपैरिजन दिन भर में दो से तीन घंटा कंटिन्यूस होता है। इमेजिन करो अगर मैं आपको एक ही चीज़ बार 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 बता रहा हूँ कि आप good for nothing, good for nothing हो, तो आपको भी ये बिलीव हो जाएगा कि हाँ सचमुच मुझ में कुछ भी अच्छा नहीं है। ये चीज़ सोशल मीडिया हमारे ऊपर करता है। इस वजह से क्या होता है कि बहुत बार जब भी हमारे हाथ में मोबाइल नहीं होता है, हम अकेले होते, हमें यही लगता है कि मेरे पास कुछ नहीं है, मेरा मन उदास हो जाता है, मुझे बहुत रोना आता है और किसी बात में भी मन नहीं लगता है। तो उदासी या डिप्रेशन या सैडनेस पहला इफेक्ट है हमारे सोशल मीडिया यूज़ का हमारे मानसिक स्वास्थ्य पे।